Namaskar Dosto aaj main apko batane wala hoon ki aap apne smartphone ke andar VI yani Vodafone Idea ki internet speed ko kaise increase karenge. Agar aap Vodafone Idea ki internet speed ko increase karna chahte hain, badhana chahte hain, aap seekhna chahte hain ki Vodafone Idea ki internet speed ko kaise increase kiya jata hai, kaise badhaya jata hai, agar aap ye janna chahte hain, सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो दोस्तों आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। आज के इस सेशन के अंदर इस वीडियो में आपको काफी इंफॉर्मेटिव नॉलेज मिलने वाली है, काफी ज्ञानवर्धक नॉलेज मिलने वाली है जो इन फ्यूचर में आपके बहुत ज्यादा काम आएगी। तो दोस्तों आप हमारे चैनल की ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें एंड I hope अगर आपको हमारी ये वीडियोस पसंद आती है, अच्छी लगती है, तो यार वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। और दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर नहीं कराएं तो प्लीज आप वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास शेयर जरूर करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। और ये वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए मैं आपको मोबाइल स्क्रीन पर ले चलता हूं और वहां से ले चलकर कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको बताने वाला हूं। तो आइए देखते हैं आज की ये वीडियो।
दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने स्मार्टफोन के अंदर VI यानी वोडाफोन आइडिया की Internet Speed Ko Kaise increase करेंगे। अगर आप अपनी वोडाफोन आइडिया के Internet Speed को इंक्रीज करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, फास्ट करना चाहते हैं, आप जानना चाहते हैं कि कैसे की जाती है, तो आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलने वाला है, काफ़ी कुछ नया देखने को मिलने वाला है, तो आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। एंड I hope अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है, अच्छी लगती है, तो यार इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। और दोस्तों चैनल सब्सक्राइब नहीं कराए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए आज की ये वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन पर जाना है और स्मार्टफोन पर हमें सबसे पहले सेटिंग्स के अंदर जाना होगा। सेटिंग्स के अंदर हम जैसे ही क्लिक करेंगे, सबसे पहले हमें यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन हमें देखने को मिलता है कनेक्शन सेटिंग्स का। इस कनेक्शन सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। कनेक्शन सेटिंग्स पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आता है मोबाइल नेटवर्क का। मोबाइल नेटवर्क पर हमें क्लिक करना है। मोबाइल नेटवर्क पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस टाइप के मेनूज हमारे सामने आ जाते हैं, जिसके अंदर दोस्तों हमारे पास एक ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलता है एक्सेस पॉइंट नेम का। इस एक्सेस पॉइंट नेम के अंदर हमें क्लिक करना है। एक्सेस पॉइंट नेम पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो फिर हमें यहाँ पर हमारे पास सेकंड सिम आएगी। सेकंड सिम पर हमको क्लिक करना है। यहाँ पर वोडाफोन आइडिया आ चुका है और दोस्तों यहाँ पर हमें जाना है इन थ्री डॉट्स पर। थ्री डॉट्स पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो फर्स्ट ऑप्शन हमारे सामने यहाँ आएगा। यहाँ नेम पर हमें टाइप करना है VI 5G और आपको ओके कर देना है। फिर आपको जाना है यहाँ पर APN पर। APN पर आपको लिखना है VI super dot net इसके बाद प्रॉक्सी आपको not set, port not set, user name पर आपको जाना है और यहाँ लिखना है vi five G super. इसके बाद दोस्तों आपको password not set, server not set, M M S C not set, M M S proxy not set, M M S port not set, M C C और एम एन सी को एज इट इज रहने दें। इसके बाद में ऑथेंटिकेशन टाइप पर जाकर P A P N C H A P को सेलेक्ट कर लेना है। ए पी एन टाइप के अंदर डिफॉल्ट, A P N roaming protocol के अंदर I P V four and I P V six, A P N roaming protocol और ए पी एन प्रोटोकॉल दोनों अंदर I P V four and I P V six को सेलेक्ट करना है। बैरियर्स पर जाना है और यहाँ स्पेसिफाई की जगह जो ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूँ इन सभी ऑप्शन को सेलेक्ट करना है आपको। और यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आता है इस जगह पर ओके का, ओके बटन पर फिर हमको प्रेस करना है और यहाँ से जाना है हमें इस थ्री डॉट्स पर। यहाँ पर थ्री डॉट्स पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हमें हमारे इस फोन को यहाँ से सेव कर देना है और सेव करते ही हमारे स्मार्टफोन के अंदर हमारी सेटिंग सेव हो जाती है। फिर आपको इस वाले बटन पर क्लिक करना है और अब हमारी सेटिंग्स कंप्लीट हो चुकी है। इस तरह से आप भी अपने स्मार्टफोन की इंटरनेट सेटिंग्स को यूज़ में ले सकते हैं। आई होप अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो, अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस, ज्ञानवर्धक वीडियोस मैं इस चैनल पर लाता रहता हूं जो काफ़ी ज़्यादा काम आती है। तो आप हमारे चैनल की ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर जरूर करें। तो ये वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching in this video.